आज की इस वीडियो में हम मतन यखनी पुलाव मनाएंगे और अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज सब्सक्राइब कर दे सबसे पहले एक देख्ची में 1.5 टेबिल स्पून ओइल डालेंगे 6-7 लोंग डालेंगे जीरा एक टेबिल स्पून डालेंगे एक धार चीनी स्टिक को मैंने छोटे पीसेस में कर लिया था अब इसमें वो डालेंगे तीन छोटी ऐलाइची डालेंगे और दो बड़ी ऐलाइची दो बादियान के फूल डालेंगे एक टेबिल स्पुन साबत काली मर्चर डालेंगे एक टेबिल स्पुन सौफ डालेंगे अब इन सब को थोड़ा सा बून लेंगे अब इसमें लेसन अद्रक का पेस्ट डालेंगे एक टेबिल स्पून एक किलो मटन डालेंगे नमक डालेंगे हस्पेस आयका एक कटी हुई प्यास डालेंगे अब इसमें पान से छे कप पानी डाल के पकाएंगे जब तक के गोश्ट हमारा गल जाए पानी एंड में चार दिरास तक बचना चाहिए और अगर कम लगे तो मजीद पानी एड़ कर सकते है गोश्ट घल गया है और अब गोश्ट को अलदा करके पानी को छान लेंगे अब एक दूसरी देख्ची में एक कप ओल डालेंगे एक कप दही डालेंगे एक से दू मिनद तक इसको पकाएंगे पांच हरी मिर्चे डालेंगे पांच लोंगी मिर्च डाल देंगे एक टेबिल स्पून लाल मिर्च का पाउडर डालेंगे नमक डालेंगे हस्पस आएका एक टेबिल स्पून जीरा डालेंगे हाफ टेबिल स्पून साबट काली मिर्चे अब इसमें गोश डालेंगे गोश्ट की यखनी डाल देंगे जो हमने बनाई थी अब इसमें आधा किलो चावल डालेंगे ये चावलों को मैंने अच्छे से दोका 15-20 मिनिर तक बिगो लिया था चावलों को 5-6 मिनिर तक पकाएंगे जब तक इसका पानी खुश्क हो जाए और बिल्कुल थोड़ा बचे और अब हम चावलों को 15-20 मिनिर तक दम पे लगा देंगे अगर मेरी वीडियो पसंद आई हो तो मेरे चैनल को लाइक शेयर और सबस्काइब जरूर कर दें थैंक ये वर वाचिंग इस वीडियो अलाहाफिज